जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग अध्ययन करेंगे क्लास टेंथ में जो rajeev prakashan से हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें आप लोगों का बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सर जी आप लोग आप जो है ना tribhuj को प्रोवाइड कर दीजिए। tribhuj हम लोग कुछ कम समझ में आ रहा है, tribhuj हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, तो tribhuj को अच्छे से पढ़ा दीजिए। तो हाँ बिल्कुल आप लोग आखिर तक पढ़ते रहिए, एकदम सब कॉन्सेप्ट आपको धीरे धीरे देखो क्लियर होता जा रहा है कि नहीं, सब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ठीक, बोर्ड एग्जाम में आप तक हम कुछ नोट्स इंपॉर्टेंट प्रोवाइड करना चाहते हैं तो किस प्रकार से प्रोवाइड करेंगे ये भी थोड़ा आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपनी जो भी डिसीजन है वो बता दीजिए, जिस तक कि जिससे कि हम आप तक जो है अपना जो नोट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस वगैरह है जो आप तक पहुंचा सके। हाँ अब देखिए, जैसे हम लोग आज हम लोग अध्ययन करेंगे 6.1 स्टार्टिंग tribhuj. इसमें हम लोग समरूप आकृतियों के बारे में जानेंगे। ठीक, सबसे पहले समरूप आकृति के बारे में देखो आप लोग जानो, समरूप आकृति किसे कहते हैं? समरूप आकृति, समरूप आकृति उसे कहेंगे वह आकृति जो दिखने में एक जैसी हो, दिखने में सेम हो, उसे समरूप आकृति कहते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि वो सर्वांगसम हो। अब ये सर सर्वांगसम किसे कहते हैं? देखो सर्वांगसम का मतलब है, जैसे आपको बताते हैं, जैसे इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? आप लोग कहोगे कि ए बी जो है एक रेखा है, ए बी क्या है? एक रेखा है। इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? जो पी क्यू है क्या कहोगे? तो आप लोग कहोगे पी क्यू भी एक रेखा है। तो इसे देखकर भी रेखा कहोगे, इसे देखकर भी रेखा कहोगे, मतलब कहोगे तो रेखा आप लोग। समरूप आकृति क्या हो गया? समरूप आकृति। सर्वांगसम का मतलब क्या होता है? इसकी लंबाई इसकी लंबाई बराबर होनी चाहिए। क्या दोनों की लंबाई बराबर है? नहीं है ना, तो सर्वांगसम नहीं है, लेकिन समरूप है। तो समरूप में कोई जरूरी नहीं है कि आकृति जो है वो सर्वांगसम हो। जैसे आपको बता देते हैं, इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? इस भाई साहब को देखकर, ये जो हमारे पास ए बी सी है, इस भाई साहब इसे देखकर तो आप लोगों ने रेखा बता दिया, इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? तो इसे देखकर कहोगे कि ये tribhuj है। इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? तो इसे देखकर भी आप लोग कहोगे कि ये भी एक tribhuj है, जबकि दोनों की लंबाई बराबर नहीं है, मतलब सर्वांगसम नहीं है।
लेकिन कहोगे तो आप लोग त्रिभुज, क्योंकि ये देखने में एक जैसी है, अगर देखने में सेम हो उसे समरूप आकृति कहते हैं। क्लियर हुआ ना? और बताते हैं, जैसे मान लो कि इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे, तो इसे देखकर आप लोग कहोगे कि ये एक वृत्त है। और इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे, तो इसे देखकर भी आप लोग कहोगे कि ये भी वृत्त है। मतलब दोनों को देखकर वृत्त कहोगे, दोनों को देखकर एक ही नाम अगर कहोगे तो इसका मतलब क्या है कि वो समरूप आकृति है। तो समरूप में कोई जरूरी नहीं है कि समरूप आकृति जो है आपका सर्वांगसम हो। सर्वांगसम का मतलब है उसकी लंबाई बराबर हो, ठीक है। तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि सभी वृत्त समरूप होते हैं, सभी त्रिभुज भी समरूप होते हैं, सभी वृत्त भी समरूप होते हैं, सभी त्रिभुज भी समरूप होते हैं। कोई जरूरी नहीं कि सर्वांगसम हो। सर्वांगसम का मतलब कोई जरूरी नहीं कि इसकी लंबाई और इसकी लंबाई जो है वो बराबर हो, लेकिन समरूप उसे कहेंगे जिसकी आकृति सेम हो, ठीक है। जैसे इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे, जिसकी चारों भुजाएं वर्ग हो, बराबर हो, उसे आप लोग वर्ग कहते हो, तो इसे देखकर क्या कहोगे, वर्ग कहोगे। और इसे देखकर भी आप लोग वर्ग कहोगे, ठीक। वो इसके अंदर पहुंचा दिया, मतलब इसको आप लोग इतना ये ना लेना, ठीक, वो लंबाई बराबर करने के लिए। हाँ, तो इसे देखकर भी आप लोग क्या कहोगे कि वर्ग कहोगे। दोनों ही वर्ग है तो मतलब दोनों समरूप है, भले इसकी लंबाई बराबर ना हो, तो सभी वर्ग भी समरूप कहोगे आप लोग, सभी वर्ग भी आप लोग क्या कहोगे, समरूप कहोगे, ठीक। क्लियर हुआ ना? तो समरूप आकृति से क्लियर। आ जाओ एक्सरसाइज पे। जैसे निम्नलिखित नहीं, कोष्टकों में दिए गए शब्दों में से सही शब्दों का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों को भरिए। नंबर एक, सभी वृत्त होते हैं, और ऑप्शन दिया गया आपके पास सर्वांगसम और समरूप। तो आप लोग कहोगे सभी वृत्त क्या होते हैं, तो सभी वृत्त जो होते हैं वो समरूप होते हैं। क्या भरोगे, समरूप, क्योंकि वो समान होते हैं। दूसरा, सभी वर्ग होते हैं, तो सभी वर्ग क्या होते हैं, तो सभी वर्ग भी आपका समरूप ही होते हैं। क्या भरोगे, समरूप। फिर सभी त्रिभुज होते हैं, तो सभी नहीं, सभी त्रिभुज समरूप होते हैं, तो सभी त्रिभुज समरूप होते हैं। नंबर एक सम द्विबाहु त्रिभुज और नंबर दो समबाहु त्रिभुज। सम द्विबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, जिसकी दो भुजा बराबर हो। और सम द्विबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, इसकी दो भुजा बराबर हो। समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, इसकी सही भुजा बराबर हो। समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं, इसकी सभी भुजा बराबर हो। तो जिसकी सभी भुजा बराबर हो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं।
तीनों भुजा बराबर हो और समद्विबाहु माने जिसमें दो भुजा बराबर हो, तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन टिक करोगे आप लोग? समबाहु त्रिभुज। ठीक, चौथा नंबर, भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं यदि एक उनके संगत कोण, तो ध्यान रखना कि बहुभुजों की संगत कोण अगर बराबर है तो वो समरूप है। तो इसमें संगत कोण बराबर अगर हो तो उसे समरूप कहते हैं, तो इसको बराबर भर देना। तथा उनकी संगत भुजाएं, तो संगत भुजाएं जो है, देखो भुजाएं समान अनुपात में होनी चाहिए, भुजाएं जो है समान अनुपात में होनी चाहिए। इस त्रिभुज की बात कर रहे हैं, मान लो कि यहाँ से ये दो सेंटीमीटर है और ये एक सेंटीमीटर है, ये दो सेंटीमीटर नहीं, ये बारह सेंटीमीटर है और ये छह सेंटीमीटर है, ये पाँच सेंटीमीटर है और ये दस सेंटीमीटर। मान लो कि समबाहु नहीं है, तब अगर समबाहु है तो सभी तो बराबर होंगे ही। तो देखो फिर से एक बार समझ लेना कि यहाँ पर लिखोगे दो बटे एक, यहाँ पर लिखोगे बारह बटे छः और यहाँ पर लिखोगे पाँच, यहाँ पर दस करो, इसकी लंबाई ज़्यादा है ना, इसकी लंबाई कम है, तो दस बटे पाँच, छः दूनी बारह, पाँच दूनी दस, दो अनुपात दो अनुपात दो, इसकी भुजाओं के जो अनुपात है वो बराबर होनी चाहिए। ठीक है, हाँ। तो दूसरा नंबर, निम्नलिखित युग्मों के दो भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए, समरूप आकृति और नंबर दो ऐसी आकृति जो समरूप नहीं है। तो समरूप आकृति, दूसरे का पहला में इनका कहना है कि समरूप आकृति का दीजिए। तो समरूप आकृति, बहुत से समरूप आकृति का एग्जाम हम एग्जाम्पल दे चुके हैं, देख सकते हो। एक हम और आपसे समरूप आकृति का एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है, इतना तो आप लोग जान ही चुके हो। और देखो और एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, जैसे आपको इससे देखकर आप लोग क्या कहोगे? आयत कहोगे ना, जिसकी दो भुजा बराबर हो, प्रत्येक कोण नब्बे अंश को आयत कहोगे ना। इसे देखकर भी आप लोग क्या कहोगे? नामकरण कर देते हैं। इसे देखकर भी आप लोग आयत ही कहोगे, मतलब ये समरूप है, जबकि इनकी लंबाई बराबर नहीं है, है कि नहीं? तो मतलब ये सर्वांगसम नहीं है। इसके बाद ऐसी आकृति जो समरूप नहीं है, समरूप नहीं है, इसका सेकेंड पार्ट में इनका कहना है कि समरूप नहीं है। देखो समरूप नहीं है, इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? वृत्त कहोगे। और इसे देखकर आप लोग क्या कहोगे? त्रिभुज कहोगे। अलग अलग क्यों नाम दे रहे हो? मतलब समरूप नहीं है क्या? नहीं है, इसलिए ये समरूप नहीं है। ठीक है, अब देखो आपका क्वेश्चन नंबर तीन में बताइए कि निम्नलिखित चतुर्भुज समरूप है या नहीं है। देखो चतुर्भुज समरूप है या नहीं है, तीसरा नंबर में एक आकृति इस प्रकार से है, ठीक, एक आकृति इस प्रकार से है जिसका नाम है पी क्यू आर एस। इस प्रकार से पी क्यू आर एस और एक आकृति इस प्रकार से है, इस प्रकार से है जिसका नामकरण है A B C, A B C D. यहाँ पर एंगल दिया गया है, एंगल दिया गया है यहाँ पर, मतलब प्रत्येक कोण जो है नब्बे अंश का है। यहाँ पर एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच और एक दशमलव पाँच। यहाँ पर तीन तीन तीन, तीन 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 तीन। अब इनका कहना है, जरा बताइए कि यह समरूप है। इन्हें दोनों को देखकर तो आप लोग वर्ग वर्ग है, ये वृत्त वृत्त है, ये त्रिभुज त्रिभुज है, ये आयत आयत है, लेकिन ये आपके पास क्या है, ये वर्ग है, ये वर्ग है और ये आपके पास समांतर चतुर्भुज है। ये वर्ग चतुर्भुज है यानी सम चतुर्भुज है और ये समांतर चतुर्भुज है। सम चतुर्भुज में क्या होता है, इसको सम चतुर्भुज कहेंगे। सम चतुर्भुज में चारों भुजाएं आपके पास बराबर होगी, बराबर होंगी इसमें, इसमें इसको वर्ग कहते हैं हम लोग। और समांतर चतुर्भुज में केवल, जबकि इसमें सभी देखो सभी भुजाएं बराबर दिखा रही है, लेकिन ये देखो यूं इसका जो एंगल है नॉट इक्वल्स, इसका जो एंगल है नॉट इक्वल्स, इसका जो एंगल है नॉट इक्वल्स। ये आपके पास एक वर्ग के रूप में है, ये आपके पास एक समांतर चतुर्भुज के रूप में है, मतलब ये समरूप नहीं है। क्लियर? बस खत्म। हाँ खत्म। तो बस ठीक है, खत्म। तो आप मिलते हैं 6.2 में। तो इस वीडियो में इतने ही। 6.2 में आप लोग आइए, फटाफट उसका अध्ययन कीजिए और मजे से एक्सरसाइज की तैयारी कीजिए, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो दोस्तों। इस वीडियो इतना ही। जय हिंद, जय भारत। आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हर एक एक्सरसाइज में मिलते जरूर रहिए। शॉर्ट।